हेलो एवरीवन, तो आज हम बनाने वाले हैं mewa Stuffed Khajoor Rolls. तो ये ना सर्दियों के लिए बहुत अच्छा है। तो उसके लिए सबसे पहले हमने लिया है यहाँ पे काली khajoor ली है, जो कि हैंडल करने में बहुत ही सॉफ्ट होती है। फिर यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, थोड़ी सी हम लेंगे Khus Khus और थोड़े से लेंगे Magajtari जो होते हैं उसके बीज। अब इसके साथ ही हम तीन और Ingredients ले रहे हैं, जो कि है Makhana, Milk Powder है और कोकोनट का जो छिन होता है ना वो है। तो कोपरे की छीन भी ली है यहाँ पे। और बाकी सारे Ingredients जो है, जो हमारे ड्राई फ्रूट्स है, इन सबको हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे। सबसे पहले बिना घी के रोस्ट करेंगे और इन सबको हमें स्लो फ्लेम पे ड्राई रोस्ट करना है। Magajtari के जो बीज है वो ड्राई रोस्ट करने टाइम पे थोड़े से फूल जाएंगे और चटकने लगेंगे। अब ये जो सारे हमने ड्राई फ्रूट्स को ड्राई रोस्ट किया है, इन सबको एक मिक्सचर जार में ले लेंगे। आपको जितने क्वांटिटी में बनाना हो आप उतनी क्वांटिटी में उस हिसाब से ले सकते हैं। और इन सबको चर्न हमें एकदम धीरे धीरे करके करना है, मतलब कि स्टॉप करना है और फिर चर्न करना है, स्टॉप करना है और फिर चर्न करना है, वरना इसके अंदर का जो ऑयल है वो छूटने लगेगा, तो ये जो मिक्सचर है हमारा वो ड्राई नहीं रहेगा। तो सारे Ingredients को हम इसके अंदर मिक्स करके अच्छे से ड्राई चर्न कर लेंगे। ऑयल बिल्कुल भी हम इसका छूटने नहीं देंगे। तो ये देखिए ये चर्न हो गया है। अब इसे एक बोल में निकाल लेंगे। और ये जो रेसिपी है ना वो हमारे विंटर्स में, हमारी सर्दियों में हमें बहुत ही मददगार रहती है। हमारी हड्डियों को मजबूत करने में भी अच्छी रहती है और पूरे साल के लिए ताकत जो है वो इसी में से मिलती है। तो छोटे बच्चे जो होते हैं वो ये सब ऐसे नहीं खाते होते हैं, तो उनके लिए एकदम छोटे-छोटे रोल्स बना रहे हैं हम लोग, जिससे कि छोटे बच्चे जो है वो आसानी से इसे खाकर ये एंजॉय कर सके। तो अब क्या करेंगे, ये जो हमारी khajoor है उसके सीड्स जो है वो सारे अलग कर देंगे और जो पल्प है khajoor का वो अलग कर लेंगे। अब हाथों में थोड़ा सा घी लेना है, घी से हाथों को ग्रीस करके तीन या चार khajoor लेंगे, उसे अच्छे से मैश करेंगे और एक ही साथ हमें इसे चपटा कर देना है। अब जब ये हो जाए तब इसके अंदर ना हमने जो स्टफिंग बनाया है वो स्टफ़ करना है। तो आप अपने हिसाब से स्टफ़ कर सकते हो, अगर ज़्यादा स्टफिंग भरेंगे तो ये खुल जाएगा। तो हम इसके अंदर थोड़ा सा कम ही स्टफिंग भरेंगे और इस तरह से हम उसके रोल्स बनाएंगे।
तो ये रेसिपी आप लोग ट्राई करना और मुझे कमेंट में बताना कि आप लोगों को कैसी लगी। और ऐसी बहुत सारी रेसिपीज़ है जिनके लिए आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। और मैंने khajoor paak भी बनाया है जिसकी रेसिपी मैं आपको लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगी, उस पर से आप लोग चेक कर सकते हैं। तो ये देखिए बिल्कुल इस तरह से हमने जो खजूर के रोल्स बनाए हैं वो सारे के सारे इस तरह से रेडी कर लेंगे और बढ़िया तरीके से इनको सेट कर लेंगे। अब इसके ऊपर क्या करेंगे कि हमारा घर का जो देसी घी होता है वो हमें डालना है। थोड़ा सा हमने मेल्ट किया हुआ है उसको, जिससे कि वो अच्छे से सारी खजूर के ऊपर पौर हो सके। आप लोग ऐसे भी डाल सकते हैं। तो इस तरह से हम लोग सारी खजूर को घी से कोट कर लेंगे और फिर ना इसे हमें थोड़ी देर के लिए सेट होने देना है। मतलब जो घी जो है हमारा वो थोड़ा सा इन खजूरों पे जम जाएगा, जिससे कि बहुत ही अच्छा स्वाद आएगा और घी वाली खजूर जो है वो ज़्यादा हेल्दी रहती है, मतलब उसके बेनिफिट ज़्यादा अच्छे होते हैं। ये जो रेसिपी है वो इम्यूनिटी भी बूस्ट करने में बहुत अच्छी रखती है, तो आप लोग ट्राई ज़रूर से करना। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक का बटन प्रेस कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना।